दोस्तों, इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि आप लोग किस तरह से आईसीआईसीआई बैंक की i mobile पे एप्लीकेशन को रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, एक्टिवेट कर सकते हैं, जिससे कि आप लोग आईसीआईसीआई बैंक के साइड से मोबाइल बैंकिंग की सभी सर्विसेज जो प्रोवाइड की जाती है आप लोग उन सभी का यूज़ कर सकें। सो इसको जानने के लिए बने रहिए वीडियो में लास्ट तक। सो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बस एक छोटे से इंट्रो के बाद। आप दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूं कि आप लोग किस तरह से i mobile पे एप्लीकेशन को एक्टिवेट कर सकते हैं, जिससे कि आप लोगों को आईसीआईसीआई बैंक के साइड से जो भी मोबाइल बैंकिंग के सर्विसेज आपको प्रोवाइड की जाती है आप लोग सभी का यूज़ कर सकें। तो इसको करने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पर सर्च का ऑप्शन मिलता है, आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है आई मोबाइल। आई मोबाइल टाइप करके सर्च कर लेना है। यहाँ पर जो एप्लीकेशन आपको दिख रही है इस एप्लीकेशन को आपको सबसे पहले इंस्टॉल कर लेना है। जब आप लोग इंस्टॉल कर लेंगे आपको इस इंटरफेस दिखाई देता है। अब आपको यहाँ पर ओपन बटन दिख रहा है, आपको ओपन बटन पर क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको परमिशन अलाउ करने के लिए कहेगा, सो आपको अलाउ बटन पर क्लिक कर लेना है। अलाउ पर जो भी परमिशन आपको मांगेगा आपको अलाउ पर क्लिक कर लेना है, तो सभी परमिशन एप्लीकेशन को अलाउड हो जाएगी। सो इसके बाद आपको ऐसे इंटरफेस दिखाई देता है, आपको लेट्स गेट स्टार्टेड का बटन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब आपको यहाँ पर by default Indian resident account select है, आपको यही सेलेक्ट रहने देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन का बॉक्स है, आपको इस पर टिक कर देना है। इसके बाद कंटिन्यू बटन आपको दिखता है, आपको कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर लेना है। अब आपको अगेन यहाँ पर कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर लेना है। सो यहाँ पर आपको अपनी सिम सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको वही सिम सेलेक्ट कर लेना है जो आपके आईसीआईसीआई बैंक अकाउंट में लिंक होगा। आपको यहाँ पर सिम सेलेक्ट कर लेने के बाद कंटिन्यू बटन दिखता है, आपको कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर लोडिंग ले रहा है, सो यहाँ पर आप लोगों के सिम में बैलेंस होना चाहिए, जिससे कि यहाँ पर बैंक अकाउंट आपका वेरीफाई हो पाए। तो यहाँ पर आपका कुछ ना कुछ बैलेंस होना चाहिए जिससे कि एसएमएस आपका सेंड हो पाए। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं वेरीफाइड हो चुका है। अब आप लोगों को यहाँ पर कह रहा है कि आपको फोर डिजिट पिन जो कि एप्लीकेशन को लॉगिन करेंगे, सो आपको यही जो पिन बनाए होंगे वो उसी एप्ली तो उसी पिन से आप लोग इस एप्लीकेशन को लॉगिन कर पाएंगे। सो वही पिन आपको नीचे भी टाइप कर देना है। आप दोस्तों आपको यहाँ पर ऑथेंटिकेशन का आ चुका है, आप लोग चाहें तो ऑथेंटिकेशन डेबिट कार्ड से कर सकते हैं या नेट बैंकिंग से कर सकते हैं। फिलहाल डेबिट कार्ड का ऑप्शन आसान रहता है तो डेबिट कार्ड पर हम क्लिक कर दिए हैं। इसके बाद कंटिन्यू बटन आपको दिख रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपका अकाउंट का लास्ट टू डिजिट नंबर दिखाई देता है। सो यहाँ पर आपको उसी अकाउंट का जो डेबिट कार्ड होगा, डेबिट कार्ड के बैक साइड आप लोग देखेंगे तो वहाँ पर ग्रिड नंबर दिखाई देता है, सभी अल्फ़ाबेट दिखाई देता है, उसके नीचे नंबर दिखाई देते हैं। तो यहाँ पर जो जो अल्फ़ाबेट यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जैसे डी दिखाई दे रहा है, एस दिखाई दे रहा है, ओ दिखाई दे रहा है। सो ये नम तो इस अल्फ़ाबेट के नीचे जो भी नंबर होगा आप लोग डेबिट कार्ड पर देखेंगे, वो नंबर आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। इसके बाद सबमिट बटन आपको दिखाई देता है, आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर लेना है। आप दोस्तों आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आप लोग फिंगरप्रिंट को अलाउड करना चाहते हैं इस एप्लीकेशन को लॉगिन करने के लिए या फिर नहीं। तो अगर आप लोग अलाउ करना चाहते हैं तो अलाउ पर क्लिक कर सकते हैं, और अगर अलाउ नहीं करना चाहते हैं तो स्किप पर क्लिक कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर स्किप पर क्लिक कर देते हैं।
आप दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर गाइड कुछ दिखा रहा है, सो आप लोगों को देखना है तो आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है ओके गॉट it thank. आप दोस्तों आप लोग यहाँ पर सक्सेसफुली i mobile pay application को लॉगिन कर चुके हैं। अब आप लोग आईसीआईसीआई बैंक के साइड से जो भी मोबाइल बैंकिंग में बहुत सारी सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं, आप लोग सभी सर्विसेज का यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे आप लोग बहुत ही आसानी के साथ i mobile pay application को रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, एक्टिवेट कर सकते हैं। सो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो फिर मिलेंगे ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ।